Siraj-ud-daula के ऊपर है। पूछा गया है कि which of the following problem या problems was were faced by Siraj-ud-daula. तो सिराजुद्दौला जब रूल करने आए तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखिए, आप देखिए अलीवर्दी खां थे, he was a very competent ruler. उनके टाइम पे बंगाल जो था वो बहुत ऊंचाइयों पे गया। अब उनके नेक्स्ट जो आए हैं सिराजुद्दौला, उनके जो सक्सेसर है, उनके ऊपर डेफिनेटली प्रेशर होगा किसी ना किसी तरीके से कि कहीं ना कहीं जो उनके प्रीडिसेसर थे उनकी नीतियों को वो कंटिन्यू कर पाए और उससे भी अच्छा परफॉर्म कर पाए, क्योंकि होगा क्या, लोग हमेशा जो सक्सेसर है उसके प्रीडिसेसर से ही उसको कंपेयर करेंगे। तो इसी वजह से सिराजुद्दौला जो थे उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा था, लेकिन उनके पास एक यूनिक टाइप की जो प्रॉब्लम्स जिसको वो फेस कर रहे थे वो भी थी। तो यहाँ पूछा कि कौन कौन सी प्रॉब्लम्स ऐसी थी जिसको वो फेस कर रहे थे। पहली है रिबेलियस कमांडर, उस, उसका जो कमांडर था वो रिबेलियस था। अ हॉस्टाइल आंट, उनकी जो आंट थी वो भी हॉस्टाइल थी। And commercial activities of British. सोचिए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, सिराजुद्दौला जो थे, जो अलीवर्दी खान की जो अचानक से यहाँ पे डेथ हुई, उसके बाद काफ़ी यंग एज में जो थे रूलर बने, ठीक है। उनके कमांडर थे Mir Jafar and he was very rebellious. आप देखेंगे कि मीर जाफ़र का अभी आगे आने वाले लेक्चर्स में क्या रोल रहेगा इसके अंदर। तो रिबेलियस कमांडर उनके अगेंस्ट में रेबल करते रहते थे, तो यहाँ पे उनको रिप्लेस कर दिया गया, उनको हटा दिया गया और उनकी जगह पे बिठाया गया मीर मदन को। इस तरीके से फर्स्ट प्रॉब्लम को उन्होंने सॉल्व किया। तो डेफिनेटली ये जो चीज़ थी, पहली जो स्टेटमेंट है, ये एक प्रॉब्लम थी। सेकंड थी होस्टाइल आंट, यस, उनका जो कज़न था जिसका नाम था न, वो नवाब पूर्णिया था, शौकत जंग, शौकत जंग, इनको उसने हराया और यहाँ से कज़न जो था और साथ में जो आंट थी दोनों को ही न्यूट्रलाइज कर दिया। तो सेकंड प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। अब तीसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि ब्रिटिशर्स की जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ है उसको कैसे सॉल्व किया जाए। इसके बारे में डेफिनेटली हम आगे पढ़ेंगे। उन्होंने एक अपने कश्मीरी ऑफिसर थे जिसका नाम था मोहनलाल, उसको भी अपॉइंट किया इन हिज एडमिनिस्ट्रेशन. और ये जो इंडिविजुअल था ये almost like a prime minister act करता था उस टाइम पर, ठीक है। तो अगर हम आंसर की बात करें तो आंसर हमारा ए हो जाएगा। तीन प्रॉब्लम्स बड़ी थी सिराजुद्दौला के सामने जब उन्होंने अलीवर्दी खान से जो सीट थी और गद्दी जो थी उसको संभाला, और इन तीन प्रॉब्लम्स को उन्होंने कैसे हैंडल किया। पहले मीर जाफ़र को उन्होंने हटा के किसको रखा, मीर मदन को, और अपने कज़न को हराया और न्यूट्रलाइज किया अपनी आंट को। कमर्शियल एक्टिविटीज ऑफ ब्रिटिश को ठीक करने की भी यहाँ पे कोशिश करी गई।